बाटला हाउस लगभग लगभग डिले ही हो गई थी लेकिन कोट ने इसे राहत दी है वो भी दिल्ली हाई कोट ने अखिर मसला क्या है वो आपको बताता हूं कल देज आपको जॉनि ब्रहेम ने ट्विट किया एक सोचल मेडिया पर पोस्ट किया जहां पर मेकर से पुरी तर दे जाए यह फिल्म में कुछ शायद ऐसी चीज़ है जो शायद नहीं होनी चाहिए थी तो इसके देखते हुए दिली हाई कोट ने I think के दिली में कोट में सुनवाई चल रही जहां पर दिली कोट ने मेकर्स को रिलीज करने के लिए हरी जंडी दे दी है लेकिन हां कुछ ह बहुत ही minor changes करने के लिए कहा है क्योंकि क्या सीन है कि जो अभियुक्त है कुछ जो कह दिया जो भी है तो यह फिल्म से कही ना कहीं किसी भी तरह से उनको impact ना हो तो वो देखते हुए कोट ने इस तरह के सला दे थी जिसे मेकर्स ने सुराखों से लिया यानि कि मन्जूर कि और अब भी फिलाल का फिल्म का जो minor changes का जो काम है वो I think कल से ही चालो हो गया था में भी हो गया होगा यानि कि अग्रम एंड मुवमेंट पर जाकर जाकर जो बाटला हो रहे है वो रिलीज हो रही है अदर वाइस जिसे आप से कोट के स्चला था मुझे लगा शायद डेले ह हो सकती है लेकिन fingers cross आजकल sensor board हमारा मलकोर बहुत ही strong हो चुकी इस चीज़ों में अपकोस पहले से भी strong है लेकिन और भी फटा पट चीज़े आती है इस सब चीज़ों में जो बहुत ही जरुरी है and that means we are finally going to witness John Ibrahim as DCP Sanjeev Kumar यादो जिनके लाइफ पर फिल्म बेंस है यह fake encounter थ असली था क्या था सब आपको फिल्म देखने पर आच चलेगा मैं भी एक होगा कल दो नहीं फिल्म है चुली फिल्म कितना ही वीडियो अच्छा करा दो शानल स्प्स्क्राइब करना रभ लेगा